Hi guys, MM medicine knowledge channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपको Pentate DSR Capsule के बारे में बताऊंगा। जैसे कि आप देख रहे हैं, Pentate DSR Capsule two combination से बना हुआ है। First pantoprazole sodium 40 M G, second domperidone 30 M G each capsule से बना हुआ है। और ये दवाई जैसे कि आप देख सकते हैं doctor Morepen laboratories limited company द्वारा बनाया गया है और इस दवाई की कीमत एक सौ बानवे रुपये दस कैप्सूल है। सो गाइस, Pentate DSR Capsule एक जेनरिक दवा है और इस दवाई का प्रयोग मुख्य रूप से पेट में अत्यधिक गैस की मात्रा को कम करने, अपच, सीने में जलन, पेट के अल्सर, उल्टी और उबकाई, पेट दर्द और जलन के इलाज में किया जाता है। देखा जाए तो Pentate DSR Capsule gas, उल्टी और उबकाई के लिए एक अच्छी दवा है। सो गाइस, अब मैं इसके साल्ट के बारे में बताऊंगा। Pantoprazole साल्ट कैसे काम करता है। Pantoprazole पेट में अत्यधिक गैस के उत्पादन को कम करके सीने में जलन, गैस, अपच और पेट के अल्सर में आराम पहुंचाता है। और domperidone साल्ट कैसे काम करता है? Domperidone एसिटिलकोलाइन के स्राव को प्रत्यक्ष रूप से बढ़ाता है, जिस कारण से आंतों की गतिशीलता बढ़ जाता है और उल्टी और उबकाई में आराम पहुंचता है। सो गाइस, वैसे तो इस दवाई के कोई साइड इफ़ेक्ट्स देखने को नहीं मिलते, लेकिन किसी किसी पेशेंट को कुछ साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि सिर दर्द, चक्कर आना, कब्ज और दस्त हो सकते हैं। यदि इस प्रकार की कोई भी समस्या हो तो अपने डॉक्टर को बताएं। सो गाइस, इस दवाई को लेने से पहले कुछ सावधानियां बरतनी चाहिए, जैसे कि किडनी, लीवर, अल्कोहलिक डिजीज़ वाले पेशेंट और गर्भवती महिलाएं और स्तनपान करवाने वाली महिलाएं इस दवाई को लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें। सो गाइस, डोज के बारे में बात करें तो pantoprazole 0.6 M G पर के जी के हिसाब से दे सकते हैं दिन में दो बार, और domperidone 0.75 M G पर के जी के हिसाब से दे सकते हैं दिन में दो बार। और ये दवाई एडल्ट पेशेंट को दिन में दो बार दे सकते हैं खाना खाने से पहले। सो गाइस, आपको इन्फॉर्मेशन कैसा लगा? अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबा दीजिए। धन्यवाद।